क्रांती औरेसामी आपका स्वागत है, एक बार की बात है एक जंगल में एक जील थी, जो खुनी जील के नाम से प्रसिद्ध थी, शाम के बाद कोई भी उस जील में पानी पिने के लिए जाता तो वापस नहीं आता था, एक दिन चुन्नू हिरन उस जंगल में रहने के लिए उसकी मुलाकात जंगल में जग्गू बंदर से हुई, जग्गू बंदर ने चुन्नू हिरन को जंगल के बारे में सब बताया लेकिन उस जील के बारे में बताना भूल गया, जग्गू बंदर ने दूसरे दिन चुन्नू हिरन को जंगल के सभी जानवरों से मिलाया, जंग राम को वह उस चील में पानी पिने गया तो उसने उसमें बड़ी तेजी से अपनी और आता हुआ एक मगरमच देख लिया। जिसे देखकर वह बड़ी तेजी से जंगल की तरफ भागने लगा। रास्ते में उसको जग्गू बंदर मिल गया। तेनाली राम की श्रेष्ट हि जग्गू ने चुन्नू हिरल से इतनी तेज भागने का कारण पूछा। चुन्नू हिरल ने उसको सारे बात बताई। जग्गू बंदर ने कहा कि मैं तुमको बताना भूल गया था कि वह एक खुनी जील है। जिसमें जो भी शाम के बाद जाता है वह वापिस नहीं जील में मगरमच क्या कर रहा है। उसे तो हमने कभी नहीं देखा। इसका मतलब वह मगरमच ही सभी जानवरों को खाता है जो भी शाम के बाद उस जील में पानी पिने जाता है। अगले दिन जग्गू बंदर जंगल के सभी जानवरों को ले जाकर उस जील में गया। मग कर मगरमच कुछ नहीं बोला चीकू खरगोश ने दिमाग लगाया और बोला नहीं यह तो पत्थर है लेकिन हम तभी मानेगे जब यह खुद बताएंगा यह सुनकर मगरमच बोला कि मैं एक पत्थर हूँ इससे सभी जानवरों को पता लग गया कि यह एक मगरमच है चीकू इस कहानी से हमें यह सीक मिलती है कि यदि हम किसी भी मुसीबत का सामना बिना घबराय मिलकर करते है तो उससे चुटकारा पास